नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारी आज की एक और बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्लास में। हम लोग मुख्य तौर पर अपनी क्लास नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और क्लास नाइन्थ के प्यारे बच्चों आप सभी के साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को हम लोग अपनी आज की इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक आप देख ही पा रहे हैं, लिखा है जलवायु। जी हाँ, हम बात करेंगे जलवायु के बारे में। लेक्चर नंबर वन होगा दोस्तों और इसको बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग अपनी आज की इस क्लास में आप सभी के सामने पेश करने वाले हैं। सामाजिक अध्ययन, जलवायु, लेक्चर नंबर वन, भूगोल के अंदर हमें ये टॉपिक दिखता है। अब आप सभी के साथ हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण बातों को अपनी इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग आप सभी के साथ ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर मौसम क्या होता है, है ना। आप लोगों ने कहीं ना कहीं सुना होगा मौसम शब्द के बारे में, उसको देखेंगे। उसके बाद फिर हम लोग ये जो जलवायु वर्ड है ना बच्चों, जलवायु, इसका अर्थ क्या होता है उसको देखेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि जो हमारे देश की जलवायु है आखिर ये होती क्या है, भारत की जलवायु किस तरीके की है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखेंगे कि तापमान और वर्षा ये क्या और कैसे किसी इलाके की जलवायु को प्रभावित करती है, ये देखेंगे। और उसी के साथ साथ उच्च वायुदाब, निम्न वायुदाब ये होता क्या है और इससे किसी देश की जलवायु कैसे प्रभावित हो सकती है, उसे अपनी आज की इस क्लास में हम लोग आप सभी के सामने पेश करने वाले हैं। तो आज की हमारी इस क्लास में हम लोग अध्ययन करेंगे मौसम और जलवायु में क्या फर्क होता है, भारत की जलवायु किस तरीके की है, तापमान में और बारिश के आ जाने से कैसे जलवायु में आपको फर्क दिखता है, इसको देखेंगे। उच्च वायुदाब और निम्न वायुदाब क्या होता है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, अपनी क्लास को शुरू करते हैं और सबसे पहले यहाँ पर आसानी के साथ डिस्कशन कर लेते हैं कि आखिर मौसम में और उसी के साथ साथ जलवायु में क्या अंतर होता है। बहुत सरल तरीके से समझेंगे और अगर आपने दोनों बिंदुओं को, अगर आपने इन दोनों शब्दों के अर्थ को समझ लिया तो आपके लिए इस पूरे के पूरे अध्याय को समझना बहुत आसान होगा। तो बहुत अच्छे तरीके से समझते चलेंगे। हम देखते हैं दोस्तों कि मौसम जो होता है, है ना, मौसम जो होता है वो हमेशा छोटे समय की वायुमंडलीय दशा को दिखाता है कि अगर छोटे समय के लिए आप किसी वायुमंडलीय दशा को देखते हैं उसी को हम लोग मौसम कहते हैं। और वहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, जलवायु की, तो जलवायु एक लंबे समय की क्या होती है, वायुमंडलीय दशा को दर्शाता है। जैसे अगर आप देखें कि सर्दी जो आपकी पड़ती है, जैसे आप देखें कि आपकी गर्मी जो पड़ती है, सर्दी आप देखते हैं कम से कम चार महीनों की पड़ती है, गर्मी आपकी कम से कम छह महीनों की पड़ती है, बारिश कम से कम आपकी दो महीने की आपको दिखता है कि पड़ती है, है ना। तो एक लंबी अवधि है। जी हाँ, ये एक लंबी अवधि आपको दिखती है कि मुख्य तौर पर हम देखते हैं कि जो आपकी जलवायु होती है वो अपेक्षाकृत एक लंबी अवधि की होती है। वहीं जो मौसम होता है ये बहुत छोटी अवधि का होता है, ये बहुत छोटे समय का होता है।
है ना? ये देखा हमने। अच्छा, अगर हम लोग देखें कि जो मौसम होता है वो दिन में बहुत बार आप देखते हैं कि बदल सकता है। जी हाँ, आप देखिए कि दिन में बहुत बार आप मौसम को बदलते हुए देखते हैं। बिल्कुल ऐसा होता है कि मान लीजिए कि अभी गर्मी है, है ना, गर्मी की ऋतु आई हुई है और गर्मी की इस ऋतु में सुबह सुबह अगर आप जाएँ, सुबह पांच बजे छह बजे, तो आपको मौसम ठंडा दिखता है। वहीं जब दिन के बारह बज जाते हैं तो एकदम गर्मी दिखती है। तो आप ये देखते हैं कि जो मौसम होता है वो एक दिन में कई बार चेंज हो सकता है। और वही गर्मी के आप क्या देखते हैं कि ऋतु के अंदर शाम के समय में आपको ठंडक महसूस होने लगती है। तो मौसम एक छोटी समय अवधि के लिए आपको दिखता है। मौसम एक दिन में आप देखते हैं कि कई बार चेंज या फिर परिवर्तित होता है। वहीं अगर बात की जाए जलवायु की, तो ये लंबे समय तक नहीं बदलती है। आप क्या देखते हैं कि जलवायु होती है वो लंबे समय तक नहीं बदलती है। आपकी सर्दी चार महीने तक टिकी रहती है, आपकी गर्मी छह महीने तक टिकी रहती है। ऐसे ही आपकी बारिश का जो पूरी की पूरी ऋतु होती है वो आपको दिखता है कि दोस्तों लगभग दो महीने तक आपको बनी और टिकी हुई दिखती है। <clears throat> आगे देखते हैं कि जो मौसम की पढ़ाई करते हैं, है ना, जो आप मौसम के बारे में पढ़ते हैं, मौसम का अध्ययन करते हैं, तो उसे हम लोग मौसम विज्ञान के नाम से पुकारते हैं। और वहीं जब हम लोग जलवायु को पढ़ते हैं और जलवायु का अध्ययन करते हैं तो इसको हम लोग जलवायु विज्ञान के नाम नाम से पुकारते हैं। तो आपके पेपर के अंदर कुछ इसी तरीके से मौसम और जलवायु में अंतर करने को आएगा, तो आप इस प्रकार से एक टेबल बना दीजिएगा, एक तरफ मौसम को लिख दीजिएगा और एक तरफ को जलवायु को लिख दीजिएगा। मौसम आप देखते हैं कि छोटे समय की वायुमंडलीय दशा को दर्शाता है और आप देखते हैं कि एक दिन में हम कई बार बहुत से मौसम को देख सकते हैं, बहुत से मौसम को देख सकते हैं। जैसे अगर सर्दी की ऋतु है तो सर्दी की ऋतु में आप देखते हैं कि सुबह के समय और शाम के समय बहुत ठंड होती है, बहुत सर्दी होती है, तो आपको क्या देखते हैं कि जो मौसम ठंडा होता है। वहीं सर्दी में जो आपकी सर्दी की ये ऋतु है, है ना, शीत ऋतु जो है ये आपकी, इसके अंदर अगर आप देखें कि जब धूप निकल जाती है तो मौसम सर्दी होते हुए भी गर्म हो जाता है। होता है कि नहीं? जी हाँ, ऐसा होता है। तो आप देखते हैं कि जो आपका मौसम होता है वो दिन में बहुत बार बदल जाता है, लेकिन जलवायु लंबे समय तक बनी बदलती नहीं है। जलवायु के अध्ययन को हम लोग जलवायु विज्ञान कहते हैं और मौसम की पढ़ाई को हम लोग मौसम विज्ञान के तौर पर पुकारते हैं। आगे बढ़ेंगे, यहां तक तो हमने अब आपके साथ ये डिस्कस किया कि भारत, यहां पर तो हमने अब तक आपके साथ ये डिस्कशन किया कि मौसम क्या होता है और उसी के साथ साथ जलवायु से क्या तात्पर्य है, इन दोनों शब्दों की जो शब्दावली रही और इनके अर्थों को हमने आपके सामने रखा। अब यहां पर हम लोग भारत की जलवायु किस तरीके की है उसको समझने की कोशिश करेंगे, है ना। हम देखते हैं कि जो भारत है ना दोस्तों, हमारा जो पूरा का पूरा भारत है, इसकी जलवायु मानसूनी जलवायु है। क्या है? एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन यहां पर आपके सामने बताई गई है कि भारत की जो जलवायु आप देखते हैं कि भारत में जो आप अलग अलग ऋतुएं देखते हैं कि सर्दी का आना हो, बरसात का आना हो, या फिर आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर गर्मी का आना हो, ये मानसून पर टिका होता है। क्या देखते हैं कि जो भारत के अंदर मुख्य तौर पर जो हमारी ये पूरी की पूरी जलवायु आपको दिखती है भारत की, ये मानसून पर दिखती है। कि जब आप देखते हैं कि हमारे बादल, है ना, मुख्य तौर पर बारिश करा देते हैं तो किसी क्षेत्र में सर्दी और गर्मी का आप क्या देखते हैं कि अंतर बनना शुरू हो जाता है। तो भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। ये मानसून यानी कि बारिश के प्रभाव से बहुत ज़्यादा प्रभावित रहती है। अभी जो मानसून शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है ये समझ लेते हैं। ये जो मानसून शब्द है दोस्तों, ये अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है। बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात है। ये जो हम मानसून की बात कर रहे हैं ना तो ये जो मानसून शब्द है, ये अरबी भाषा का है, अरबिक लैंग्वेज का है। और अरबी भाषा में इसको मौसम कहा जाता है, जिसका अर्थ क्या होता है, जिसका अर्थ होता है मौसम। तो जो भारत की भाषा है, भारत की जो जलवायु है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि वो मौसम आधारित है, यानी कि मौसम के अनुरूप होती है, मानसून पर आधारित होती है। और यहाँ पर अगर हम लोग मानसून के अर्थ को देख रहे हैं तो मानसून का अर्थ हुआ कि ये मुख्य तौर पर मौसम शब्द से निकला है, जो अरबी भाषा से है, जिसका मतलब होता है मौसम, है ना। तो मानसून का अर्थ क्या है दोस्तों कि एक वर्ष के दौरान पवन की दिशा से कि हमारे देश के अंदर हवाएँ चलती हैं और यही हवाएँ क्या कर देती हैं दोस्तों, आपको देखता है कि हमारे देश के अंदर ना हवाएँ आती हैं, हमारे देश के अंदर हवाएँ चलती हैं और ये हवाएँ मुख्य तौर पर क्या है, आपको दिखता है कि समुद्र की तरफ़ से आती हैं और ये पूरे भारत के अंदर आपको क्या दिखता है कि अलग अलग प्रकार की ऋतुओं को बना देती हैं। आप देखते हैं कि मानसून का अर्थ हुआ, ये जो हम यहाँ पर मानसून शब्द कह रहे हैं ना कि भारत की जलवायु एक मानसूनी जलवायु है, एक मौसमी जलवायु है, इसका मतलब यह हुआ कि भारत देश के अंदर एक साल के दौरान आप देखते हैं कि पवन की दिशा में, हवा की दिशा से आप देखते हैं कि हमारी ऋतुओं में परिवर्तन आ जाता है, है ना, कि हवाएँ जो हैं वो मुख्य तौर पर क्या कर देती हैं, आती हैं समुद्र की तरफ़ से, पहाड़ों की तरफ़ से, और वो भारत के अंदर आपको क्या दिखता है कि ऋतुओं में परिवर्तन ला देती हैं। तो जो सर्दी का आना हुआ, जो गर्मी का आना होता है, ये सभी जो चीजें होती हैं ये हवाओं की वजह से होती हैं, है ना। और इसी को हमने मौसम या फिर मानसून के नाम से संबोधित किया। तो मानसून का मतलब क्या है कि एक साल के दौरान हवा की दिशा के आप क्या देखते हैं कि हमारी जो हवाएँ हैं उनके आ जाने से आप देखते हैं कि जो हमारी ऋतुएँ होती हैं उनमें परिवर्तन हो जाता है। सर्दी है, आप देखते हैं कि चार महीने बाद गर्मी हुई, कैसे कि नई हवाएँ पानी को लेकर उसमें आ गई। क्या होती है उसकी कहानी उसको आगे दिखाएँगे। आपकी जो मानसूनी जलवायु है ये एशिया के दक्षिण तथा दक्षिणी पूर्वी भाग में पाई जाती है। तो ये जो आपकी मानसूनी जलवायु है ना, ये भारत में ही नहीं, पूरे का पूरा जो हमारा दक्षिण पूर्वी एशिया है, है ना, हमारा जो साउथ ईस्ट एशिया है, भारत हुआ, बांग्लादेश हुआ, नेपाल हुआ, इन सभी इलाकों के अंदर जो यहाँ की जलवायु आप देखते हैं वो किस आधार पर देखते हैं, वो हवाओं के आधार पर आप देखते हैं कि प्रभावित होती रहती है। तो यहाँ तक तो हमने आप सभी के साथ भारत की जलवायु कैसी है उसको देखा। भारत की जलवायु एक मानसूनी जलवायु है। ये जो मानसूनी शब्द है, ये जो मानसून शब्द है, ये अरबी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मौसम, और इसको हम लोग अगर हिंदी में देखें तो इसे मौसम कहा जाता है। अगर हम समझें कि मानसून का मतलब क्या होता है, भाई मानसून का मतलब होता है कि हमारी हवाएँ आ रही हैं और एक साल के अंदर ये जो हमारी हवाएँ चलती हैं, ये हवाएँ क्या करती हैं, अपने आ जाने से ऋतुएँ, आप क्या देखते हैं कि जो आपकी सर्दी, गर्मी, बरसात हुई, उसको चेंज कर देती हैं। सर्दी का आना, गर्मी का आना, बरसात का आना, ये सभी हमारी हवाओं की वजह से होता है। और भारत ही नहीं, समस्त दक्षिण पूर्वी भाग में आप क्या देखते हैं, कुछ इसी प्रकार से आप लोग क्या देखते हैं कि हवाओं की वजह से पूरे का पूरा जो ऋतुएँ होती हैं, पूरा का पूरा जो सीज़न होता है, आप देखते हैं कि वो प्रभावित होता है। सबसे पहले हमने यहाँ पर यह देखा कि भारत के मौसम का मतलब क्या होता है, उसके बाद हमने देखा कि जलवायु का क्या तात्पर्य होता है, फिर हम लोगों ने इन दोनों में अंतर को देख लिया, फिर हमने ये समझा कि भारत की जलवायु किस तरीके की होती है। अब आगे बढ़ते हुए दोस्तों, यहाँ से हम लोग आप सभी के साथ डिस्कशन करेंगे भारत की जलवायु के बारे में कुछ और बातों को, है ना। भारत जो हमारा ये प्यारा देश आपको दिख रहा है, इसकी जो जलवायु आपको दिख रही है, ये एक मौसमी जलवायु है। इसका मतलब आपको क्या दिखता है कि यहाँ पर हवाएँ बहती हैं और ये बहती हुई हवाएँ क्या कर लेती हैं दोस्तों, बहती हवा सा थामे, सुना है आपने ये? जी हाँ, है ना। तो ये जो आपकी बहती हुई हवाएँ होती हैं, यही भारत के अंदर गर्मी को, सर्दी को और उसी के साथ बारिश को क्या करती हैं दोस्तों, आपको दिखता है कि बदलती हैं, है ना। पहाड़ों से आती हैं तो ठंडा हो जाता है, समुद्र के पास से आती हैं तो वहाँ पर आपको एक संतुलित मौसम दिखता है। इसी से हमारे देश की जो जलवायु होती है, है ना, वो आपको प्रभावित होती हुई दिखती है। अच्छा, किसी भी देश को अगर हम देखें या फिर किसी भी क्षेत्र को अगर हम देखते हैं तो वो मुख्य तौर पर अगर हम भारत को देख रहे हैं तो हम ये देखते हैं कि भारत के अंदर हवाएँ चलती हैं और हवाएँ हमारे देश के अंदर सर्दी, गर्मी और उसी के साथ बारिश, बारिश जो होती है, बरसात जो होती है, उसको क्या करती है, लाती है। अच्छा, हमारे देश के अंदर अगर हम लोग देखें कि जो तापमान और वर्षा है ना, इसकी वजह से भी हमारे देश की जो जलवायु है वो आपको बहुत ज्यादा क्या दिख जाती है बच्चों, अलग दिखती है, है ना। क्या है, अगर हम देखें कि हमारे देश के अंदर जो जलवायु है ना, वो बहुत विभिन्नता पूर्वक दिखती है। हमारे देश के अंदर आपको क्या दिखता है कि हमारी जलवायु में बहुत ज्यादा विविधता दिखती है। विविधता का मतलब या फिर विभिन्नता का मतलब है कि अलग अलग तरीके से आपको दिख जाती है। जैसे तापमान जो है ना, वो हमारे पूरे देश का एक जैसा नहीं है दोस्तों, है ना। आप देखते हैं कि हमारे पूरे देश का तापमान एक जैसा नहीं है। ये पूरा हमारा भारत देश है, तो इस पूरे भारत देश के अंदर अगर हम लोग देखें कि गर्मियों के अंदर राजस्थान का जो हमारा ये भाग है, यहाँ पर 50 डिग्री सेल्सियस तक तापमान हो जाता है। बहुत ज्यादा गर्मी आप देखते हैं, गर्मी है और गर्मी ऋतु के अंदर आप देखते हैं कि गर्मी के मौसम में राजस्थान के अंदर जो तापमान है वो आपको 50 डिग्री के आसपास होता हुआ दिख गया, भैया बहुत ज्यादा गर्मी दिखती है। वहीं जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए, जम्मू कश्मीर के अंदर तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मुख्य तौर पर 20 डिग्री माइनस में भी टेम्परेचर पहुँच जाता है। तो जब यहाँ पर सर्दी होती है तो आप देखते हैं कि यहाँ पर सर्दी होने की वजह से माइनस ट्वेंटी तक भी तापमान पहुँच जाता है। देश एक ही है, आप देख पा रहे हैं कि देश तो पूरा एक ही है, लेकिन एक देश के अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारे हर एक इलाके में आपको अलग अलग तापमान दिख रहा है। तो भारत की जो जलवायु है उसके अंदर आपको विभिन्नता दिख रही है और इसकी सबसे पहली वजह है कि भारत के अंदर हर एक क्षेत्र का जो तापमान है वो कहीं ना कहीं आपको अलग दिखता है।
जहाँ तापमान ज़्यादा है, वहाँ गर्मी दिख जाती है और जहाँ पर हम लोग देखते हैं कि तापमान कम है, वहाँ पर हमें ठंड दिख जाती है। तो भारत में माइनस ट्वेंटी डिग्री तक भी आप लोग देखते हैं कि हमें ठंड दिख जाती है। जम्मू कश्मीर में बर्फ़ जमा देने वाली ठंड होती है है ना? और आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर आ, हमारा जो राजस्थान है वहाँ पर गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो तापमान तो हमारे देश का आपको क्या दिखता है बच्चों? पूरे तौर पर विचित्र दिखता है और आप देखते हैं कि ये बिल्कुल विभिन्न होता है। आगे बढ़ते हुए यहाँ पर अगर हम लोग देखें कि जो हमारे देश के अंदर बारिश है ना क्या वो भी पूरे तौर पर समान होती है? ऐसा नहीं है। हमारे देश के अंदर जो बारिश का स्ट्रक्चर है, जो बारिश का अनुपात है, वो भी आपको समान नहीं दिखता है। तो तापमान की वजह से भी भारत की जो जलवायु है, भारत का जो मौसम होता है, पूरे भारत का वो समान नहीं होता है। कहीं पर ज़्यादा गर्मी है, कहीं पर ज़्यादा तापमान है तो ज़्यादा गर्मी है। जितना तापमान ज़्यादा होता है, उतनी ज़्यादा गर्मी होती है। जितना तापमान कम जाता है, उतनी ठंड होती है। तो भारत के अंदर आप देख पा रहे हैं कि एक जैसा तापमान नहीं है और ये भारत की जलवायु को प्रभावित करता है। वहीं अगर हम भारत के अंदर एक और चीज़ को देखें जिससे भारत का जो जलवायु है वो आप प्रभावित होते हुए देखते हैं, वो कहलाती है वर्षा, जिसे हम लोग बारिश के तौर पर भी जानते हैं, है ना? अगर मैं आपसे पूछूँ, क्या हमारा जो पूरा भारत है वहाँ पर समान अनुपात में बारिश होती है? ऐसा तो नहीं है दोस्तों, भारत में हमारे पूरे भारत के अंदर समान अनुपात में आप बारिश होते हुए नहीं देखते। ये हमारा पूरा भारत है है ना? अगर हम लोग देखें कि दोस्तों जो हमारे हिमालय के क्षेत्र है, हमारा जो हिमालय का क्षेत्र है, जैसे जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख का इलाका हुआ, इन क्षेत्रों के अंदर अगर हम लोग देखें कि यहाँ पर भी बारिश होती है, लेकिन यहाँ पर तापमान बहुत ज़्यादा कम है और यहाँ पर जब बारिश होती है तो वो बर्फ़ के रूप में होती है। कैसी होती है? यहाँ पर जो बारिश होती है वो आपको हिम के रूप में होती हुई दिखती है। तो भारत देश एक ही है दोस्तों, देखो देश पूरा एक ही है, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पर तापमान आपको कम दिखता है और कम तापमान होने की वजह से आप देखते हैं कि यहाँ पर जो बारिश होती है वो बर्फ़ के तौर पर होती है, जिसे आइस जिसे हम क्या कहते हैं स्नो फॉलिंग कहते हैं, है ना? तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि बर्फ़ के रूप में यहाँ पर बारिश होती है और वहीं जो भारत के अधिकतर इलाके हैं वहाँ पर जो बारिश होती है वो जल के रूप में, जैसे बारिश से आप देखते हैं कि टप टप पानी गिरता है वैसे आप होते हुए देखते हैं। भारत के अंदर अगर हम लोग अपने मेघालय राज्य को देखें, है ना, भारत के अंदर अगर हम लोग अपने मेघालय राज्य को देखें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर लगभग एक साल में 400 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश हो जाती है और ये दुनिया का सबसे ज्यादा क्या है बच्चों, बारिश को प्राप्त करने वाला क्षेत्र कहलाता है, है ना। तो मेघालय के अंदर हम देख पाते हैं कि एक साल में 400 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश हो जाती है, जो बहुत ज्यादा है। वहीं अगर हम लोग देखें कि देश एक ही है, वहीं अगर हम लोग राजस्थान की बात करें दोस्तों, तो राजस्थान के अंदर हम मुख्य तौर पर देखते हैं देश एक ही है, लेकिन कहीं पर बारिश बर्फ के तौर पर हो रही है, कहीं पर बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, दुनिया में सबसे ज्यादा, और कहीं पर बारिश आप लोग देखते हैं कि एक साल में मात्र 10 सेंटीमीटर के आसपास होती है, है ना। आप देख पा रहे हैं कि एक साल में राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में आप देखते हैं कि मात्र 10 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश होती है, है ना। तो आप देखते हैं कि भारत जैसे देश को या फिर दुनिया के किसी भी देश के अंदर जो वहाँ की जलवायु होती है वो दो चीजों से बहुत ज्यादा प्रभावित होती है। एक तो वहाँ का तापमान।
अगर किसी क्षेत्र के अंदर ज़्यादा तापमान है तो वहाँ ज़्यादा गर्मी दिख जाती है। वहीं अगर किसी क्षेत्र के अंदर कम तापमान है तो हम वहाँ पर क्या देखते हैं? ठंडी या फिर ठंडक को देखते हैं, सर्दी को देखते हैं। देश एक होते हुए भी तापमान में एक रूपता नहीं होने की वजह से हमें अपने देश के अंदर जलवायु के अंदर क्या दिखता है? अंतर दिखता है। वहीं बारिश की जो आप जो स्वरूप देखते हैं कि किसी क्षेत्र में बारिश बर्फ़ के तौर पर हो रही है, जम्मू कश्मीर में, कहीं पर बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, दुनिया में सबसे ज़्यादा, और कहीं एक ही देश है दोस्तों, लेकिन आप देखें कि राजस्थान में आपको बहुत कम होते हुए दिखती है। मेघालय के अंदर आप देखते हैं कि एक क्षेत्र है जिसे कहा जाता है मौसिन राम, है ना? ये जो क्षेत्र है दोस्तों मौसिन राम, ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर दुनिया की सबसे ज़्यादा बारिश आप होते हुए देखते हैं 400 सेंटीमीटर की बारिश होती है। तो बारिश को हमेशा हम सेंटीमीटर में नापते हैं और लगभग आप देख पा रहे हैं कि 400 सेंटीमीटर की बारिश इस क्षेत्र के अंदर आप होते हुए देखते हैं। अब यहाँ से हम लोग आप सभी के साथ एक चीज़ को डिस्कस करेंगे दोस्तों, और अगर आपने इसको सीख लिया ना, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपके लिए मुख्य तौर पर यह बिल्कुल भी कठिन नहीं होगा कि आप इस टॉपिक को याद कर सकें। तो आपको समझना होगा, रटने की ज़रूरत नहीं होगी, बहुत आसानी के साथ लॉजिक के हिसाब से हम लोग इसको आपको बताएँगे। गर्मी का मौसम सुना है, आम आते हैं, आम दोस्तों, गर्मी की छुट्टियाँ आती हैं, आप अपनी नानी के यहाँ जाते हैं। ये गर्मी का मौसम बनता कैसे है, भारत के अंदर ये गर्मी आती कैसे है, डिसाइड करते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं, है ना। ऐसा तो नहीं होता कि अचानक से कोई चीज हो जाती है, नहीं, हर एक चीज के पीछे साइंस है, लॉजिक है। समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर गर्मी आती कैसे है, है ना। सर ट्रेन में बैठ के आ जाती है, <laughs> अरे लल्ला ऐसे नहीं होता, है ना। तो हम देखते हैं कि ये जो हमारी गर्मी है, आखिर ये कैसे, आप देखते हैं कि इसकी शुरुआत भारत में कैसे होती है। इसको समझने के लिए मैं आपके सामने कुछ चित्रों को रखूँगा, उन चित्रों की मदद से हम लोग इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाएँगे। अगर आप ध्यान से देखें कि ये यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि गर्मी के मौसम कैसा आता है, ठीक है दोस्तों, आप इसको देख रहे हैं, ये है हमारा सूरज दोस्तों, ठीक है, आपको दिखता है कि सूरज है, और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमारे जल स्रोत हैं, यानी कि नदी, नाले, तालाब, पानी के जितने भी हमारे स्रोत हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, है ना, अगर मैं आपसे पूछूँ कि हवा कहाँ पर है, क्या हवा सिर्फ सूरज के आसपास के क्षेत्रों में जमीन पर होती है? ऐसा नहीं है। क्या हवा सिर्फ पानी के आसपास, पानी के ऊपर होती है? ऐसा नहीं है। हवा जो है वो आपको कहाँ दिखती है दोस्तों? हर तरफ फैली हुई दिखती है, है ना। चाहे आप जमीन पर हो, चाहे आप जमीन पर हो, या फिर आप जल के स्रोतों में हो, या फिर आप नदी के ऊपर हो, समुद्र के ऊपर हो, वहाँ पर आपको हवा दिखती है। तो क्या है दोस्तों कि हमें दोनों जगह पर क्या दिखती है? वायु की उपस्थिति दिखती है, है ना। अभी सिर्फ आपको यह बताया है कि आपकी जो हवा है वो आपको चारों तरफ दिखती है, चाहे आप जमीन पर हो, चाहे आप पानी के ऊपर बैठे हो, पानी में आप ट्रेवल कर रहे हो, वहाँ पर भी आपको हवा की उपस्थिति दिखती है, वायु दिखती है। क्लियर हुआ? हवा आपको हर तरफ दिखती है, चाहे आप जमीन पे हो या फिर आप लोग किसी भी जल स्रोत के ऊपर हो, वहाँ पर आपको क्या दिखती है? जलवायु दिखती है। अब ध्यान से देखिएगा क्या बात मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, जब हम ये देखते हैं कि जब सूरज है ना दोस्तों, सूरज की गर्मी की वजह से जो हमारी ये ज़मीन होती है, ये बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है। सूरज की रोशनी ज़मीन पर पड़ती है और सूरज की रोशनी जब ज़मीन पर पड़ती है तो जो ये हमारी ज़मीन है, ये जो हमारी धरती है, ये बहुत ज़्यादा आपको गर्म होती हुई दिखती है। और ज़मीन के गर्म होने के कारण हवा क्या हो जाती है बच्चों, ऊपर चलती हुई दिखती है। ध्यान से सुनिएगा, मैं दोबारा आपको बताता हूँ। ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको दोबारा बताता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन आपके दिमाग में नहीं रहे। हम ये देख रहे हैं कि जो हवा है वो चारों तरफ़ है, ज़मीन पर भी है और पानी के स्रोतों के ऊपर भी है, हर तरफ़ हवा मौजूद है दोस्तों, है ना। अब देखिए कि होता क्या है कि जो आपकी सूरज की रोशनी होती है, जब वो लगातार ज़मीन पर पड़ती रहती है, पड़ती रहती है, तो जो हमारी ज़मीन होती है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। अब ज़मीन के गर्म हो जाने की वजह से आप क्या देखते हैं कि ज़मीन के गर्म हो जाने की वजह से जो ज़मीन के आसपास की हवा थी ना, वो क्या हो जाती है, वो हल्की हो जाती है और वो आपको ऊपर जाते हुए दिखती है। कैसे, चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, है ना। इसको यहाँ पर हमें देखना होगा। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैंने जो आपको पीछे बताया था कि हवा चारों तरफ़ है, हमारे जो ये जल स्रोत है वहाँ पर भी और जो हमारी धरती है वहाँ पर भी। सूरज की रोशनी जब धरती पर पड़ती है, ज़मीन पर पड़ती है, तो ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है और ज़मीन के गर्म हो जाने की वजह से तो जो ज़मीन पर आपकी हवा होती है वो हल्की हो जाती है, है ना। क्या हो जाता है, आप देखते हैं कि ये ज़मीन गर्म हो जाने की वजह से जो ज़मीन के ऊपर की हवा थी वो ऊपर चली जाती है, वो ऊपर चली जाती है। लेकिन पानी के आसपास की जो हवा होती है, क्योंकि ये ठंडा रहता है पानी, पानी की वजह से यहाँ पर गर्मी ज़्यादा नहीं हो पाती है, तो जो हवा पानी के आसपास होती है वो वहीं मौजूद रहती है, ठीक है। पानी के आसपास की जो हमारी हवा है वो वहीं मौजूद रहती है, वहीं ज़मीन पर जो हमारी हवा होती है वो गर्मी की वजह से आपको ऊपर जाती हुई दिख जाती है, है ना। चलिए, है ना, तो ज़मीन के गर्म होने के कारण आप क्या देखते हैं कि जो आपकी हवा होती है वो आपको ऊपर की तरफ़ जाती हुई दिखती है। ये आपका सूरज है दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमारे जल स्रोत हैं। जल स्रोत का मतलब क्या हुआ कि ये हमारी नदी है, नाले हैं। अब होता क्या है दोस्तों कि मुख्य तौर पर यह सूरज की रोशनी है और सूरज की रोशनी ने ज़मीन को बहुत ज़्यादा गर्म कर दिया। अब ज़मीन जब बहुत ज़्यादा गर्म हो गई तो मैंने क्या बताया कि यहाँ पर जो हवा थी वो उठकर क्या करने लगी, वो उठकर ऊपर जाने लगी। दिख रहा है आपको ये वायु है दोस्तों, है ना, कि सूरज की रोशनी की वजह से ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म हुई और ज़मीन के गर्म होने की वजह से आप देखते हैं कि जो हमारी हवा थी वो हल्की हुई और ये हल्की होने की वजह से आपको ऊपर जाते हुए दिख रही दिख रही है। कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है, दिमाग का प्रयोग करना है। ज़मीन गर्म हो गई सूरज की वजह से और ज़मीन के गर्म होने की वजह से जो ज़मीन के ऊपर हवा थी वो हल्की हो गई और हल्की होने की वजह से अब वो ऊपर उठने लगी। क्या होने लगी, आप देखते हैं कि वो ऊपर उठने लगी। लेकिन जो हवा जल स्रोतों के ऊपर है, जो हवा नदी के ऊपर है, तालाबों के ऊपर है, झरनों के ऊपर है, वो ठंडी रही क्योंकि वहाँ तो गर्मी नहीं है ज़्यादा। तो इस वजह से आप लोग देखते हैं कि यहाँ की हवा कहीं नहीं गई। अब क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, कि जिस जगह पर आप देखते हैं कि जहाँ से हवा ऊपर चली गई, ध्यान से देखिएगा कि ज़मीन गर्म होने की वजह से आपकी क्या है, जो हवा थी वो ऊपर चली गई। अब जहाँ पर हवा ऊपर चली गई, वहाँ पर क्या बन जाता है दोस्तों, वहाँ पर निम्न वायुदाब या फिर लो प्रेशर बन जाता है है ना। जब ज़मीन पर गर्मी होने की वजह से जो वहाँ की हवा थी वो ऊपर हो जाती है, चली जाती है अपने स्थान से, तो वहाँ पर जब हवा नहीं होती है तो हम देखते हैं कि वहाँ पर निम्न वायुदाब बन जाता है। और जो आपको क्या दिखता है, ठंडा क्षेत्र दिखता है, वहाँ पर आपको क्या दिखता है दोस्तों, वहाँ पर आपको हवा का उच्च प्रेशर दिखता है, हाई प्रेशर दिखता है। ठीक है, याद हो गया आपको, समझ में आया। ज़मीन गर्म थी, सूरज की किरणें की वजह से ज़मीन गर्म हुई और ज़मीन के गर्म होने की वजह से जो आपकी हवा थी वो ऊपर चली गई हल्की होकर। और जब हवा ऊपर चली गई तो उसके बाद हमने देखा कि अब वहाँ पर क्या हुआ, निम्न प्रेशर हो गया, निम्न वायुदाब हुआ, लो एयर प्रेशर हुआ। वहीं जो हमारा ठंडा क्षेत्र है, पानी के आसपास का क्षेत्र है, वहाँ पर आप लोग उच्च वायुदाब देखते हैं। अब याद कर लीजिए कि निम्न वायुदाब को भरने के लिए कि जो आपकी हवा होती है ना दोस्तों, वो क्या करती है, वो हमेशा क्या करती है, आप देखते हैं कि उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ़ चलती है। याद कर लीजिए, जो हवा चलती है ना, हवा की कोई ना कोई तो वजह होगी। हवा के चलने का सूत्र यह है कि जहाँ पर भी निम्न वायुदाब होगा उस तरफ़ हवा क्या होती है, उच्च वायुदाब से क्या होता है, निम्न वायुदाब की तरफ़ चलना शुरू कर देती है। दोबारा सुनिए, दोबारा बताता हूँ। सूरज है, सूरज की वजह से ज़मीन गर्म हो गई, सूरज की वजह से ज़मीन के गर्म होने की वजह से जो हवा थी वो ऊपर चली गई और इसकी वजह से यहाँ पर निम्न वायुदाब बन गया। और जो हमारे नदी नाले तालाब थे वहाँ पर हमें उच्च वायुदाब दिखा। अब हवा जो होती है वो हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ़ चलती है, है ना। तो जैसे ही आपने देखा कि यहाँ से जो हवा थी वो ऊपर चली गई, यहाँ की जो वायु थी वो ऊपर चली गई, तो यहाँ पर लो एयर प्रेशर बन गया, निम्न वायुदाब बन गया। लेकिन हमारे जो नदी नाले तालाब थे वहाँ पर हाई क्या था बच्चों, एयर प्रेशर था, उच्च वायुदाब था। तो आप देखते हैं कि ये जो आपका उच्च वायुदाब है इसके साथ क्या देखते हैं कि यहाँ की जो हवा थी फिर वो चलने लगती है किस तरफ़, निम्न वायुदाब की तरफ़। तो जो आपकी हवा होती है वो आपको देखता देखा देखते हैं कि वो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ़ चलती है और इसी की वजह से गर्मी बनती है। कैसे, वो हम आपको आगे बताएँगे। अभी तो हमने देखा कि हमारी जो हवा होती है वो किस प्रारूप में चलती है। तो हमेशा जो आपकी हवा है वो आपको हाई एयर प्रेशर से लो एयर प्रेशर की तरफ़ जाती हुई दिखेगी। उच्च वायुदाब से हम लोग निम्न वायुदाब की तरफ़ चलते हैं। दोबारा और बताऊँगा बच्चों, है ना, आप कहेंगे सर कितनी बार बता रहे हो, अरे भैया बहुत महत्वपूर्ण है, इसका समझना बहुत आवश्यक है। हम देखते हैं कि गर्मी का मौसम है और इस समय हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों कि सूरज है, सूरज की वजह से जो जमीन है वो बहुत गर्म हो गई, इसकी वजह से जो यहाँ की हवा थी वो उठकर ऊपर चली गई। हवा के चले जाने से यहाँ पर निम्न वायुदाब बन गया।
फिर हमारे जो पानी के स्रोत हैं, वहाँ पर हमें देखा कि वहाँ पर ठंडक थी तो वहाँ पर उच्च वायुदाब रहा। और इसी वजह से आप लोग देखते हैं कि उच्च वायुदाब होने की वजह से अब यहाँ की जो हवा थी, हमेशा जो आपकी हवा होती है, वो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ़ चलती है। तो आप देख पा रहे हैं कि अब यहाँ से उच्च वायुदाब से जो वायु है, वो निम्न वायुदाब की तरफ़ जाने लगती है है ना? तो ये आप इस प्रकार से देखते हैं दोस्तों, इसको हम लोग इस तरीके से आपको दिखा देते हैं कि ये सूरज रहा, ज़मीन गर्म हो गई, ज़मीन के गर्म होने की वजह से हवा यहाँ से ऊपर चली गई, यहाँ निम्न वायुदाब बन गया। इसकी वजह से अब आप देखते हैं कि यहाँ पर निम्न वायुदाब होने की वजह से तो जो यहाँ की हवा थी, वो क्या करती है, यहाँ पर उच्च वायुदाब था, क्योंकि ये ठंडक, ठंडा क्षेत्र है। तो अब यहाँ की जो हवा है, यहाँ की जो वायु है, वो आपको क्या दिखती है, वो आपको निम्न वायुदाब की तरफ़ चलना शुरू कर देती है है ना? अब यहाँ पर इसको मैप के नज़रिए से देखते हैं तो हम लोग अच्छे तरीके से समझ पाएँगे। आपको पता है दोस्तों कि अगर मैं आपसे पूछूँ कि मुख्य तौर पर जब जून जुलाई का महीना होता है, जब हम देखते हैं कि जी जून का महीना है, जुलाई का महीना है तो कहाँ पर आपको ज़्यादा गर्मी दिखेगी बता दीजिए, उत्तर भारत में या फिर दक्षिण भारत में, कहाँ ज़्यादा गर्मी दिखेगी, है ना? हम भारत को दो भागों में देखते हैं, उत्तर भारत और दक्षिण भारत। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जून जुलाई के महीने में कहाँ पर आप ज़्यादा गर्मी को देखेंगे। आपको बताया कि जो हमारा उत्तर भारत है ना, ये पूरा का पूरा क्षेत्र, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा गर्मी दिखेगी, है ना। और आपको मैंने पीछे बताया है दोस्तों, क्या बताया है मैंने आपको पीछे बताया है कि भाई जहाँ जहाँ पर गर्मी होती है वहाँ निम्न दाब बन जाता है, है ना। जहाँ जहाँ पर गर्म होगा वहाँ पर आप लोग देखते हैं कि वहाँ पर निम्न दाब बन जाएगा। तो जो सूरज की रोशनी है वो यूपी, बिहार, राजस्थान और हमारा क्या है बच्चों, मध्य प्रदेश, इस सब इलाके की जो जमीन थी उसे बहुत ज्यादा गर्म कर देती है। अब यहाँ की जो जमीन है, हमारी जो उत्तर भारत की जो जमीन है वो गर्म हो गई दोस्तों, ठीक है। हमारी जो उत्तर भारत की जमीन है वो गर्म हो गई, ठीक है। हमारी जमीन जो है उत्तर भारत की वो सूरज की रोशनी की वजह से एकदम गर्म हो गई। और जहाँ पर भी गर्म जमीन हो जाती है तो वहाँ पर हमें पता है दोस्तों क्या हो जाता है कि जहाँ पर भी गर्म जमीन होती है वहाँ पर निम्न वायुदाब बन जाता है। बनता है कि नहीं बनता? जी हाँ, हमने पीछे देखा था कि जहाँ पर भी जमीन गर्म हुई वहाँ की हवा ऊपर चली जाती है और वहाँ पर निम्न वायुदाब हो जाता है। तो हमने यही देखा कि जब जून जुलाई के महीने में आपने देखा कि मुख्य तौर पर यहाँ पर सूरज की रोशनी बहुत ज्यादा पड़ी तो यहाँ की जो हवा थी वो तो ऊपर चली गई और यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि लो एयर प्रेशर बना, निम्न वायुदाब बना। अब जो हमारे समुद्र के आसपास का क्षेत्र है, ये जो हमारा दक्षिण भारत का क्षेत्र है, यहाँ पर कैसा मौसम होगा उस समय, यहाँ पर कैसा मौसम होगा? तो उत्तर भारत में यूपी, बिहार, राजस्थान, दिल्ली के अंदर तो गर्मी होगी, यहाँ पर निम्न वायुदाब बन गया, यहाँ की हवा ऊपर चली गई। लेकिन अगर जो हम अपने समुद्र के आसपास के क्षेत्रों को देखते हैं, यहाँ पर हमें क्या दिखता है दोस्तों, इधर हमें उच्च वायुदाब दिखेगा, है ना, क्योंकि ये किसके पास है, ये समुद्र के पास है, ये पानी के पास है। और मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों, हमने आपको ये बताया था कि जो आपकी हवा होती है वो हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलती है। तो अब आप क्या देखते हैं दोस्तों, तो अब आप देखते हैं कि जब गर्मी का मौसम होता है जून जुलाई का, तो उस समय मुख्य तौर पर आपके यूपी, बिहार, राजस्थान के अंदर गर्मी के, जमीन के ज्यादा गर्म हो जाने की वजह से यहाँ पर आपको क्या दिखता है, निम्न वायुदाब दिखता है।
भारत के वो क्षेत्र जो समुद्र के पास हैं, क्योंकि वो पानी के पास हैं तो आप देखते हैं कि यहाँ पर मुख्य तौर पर हमें क्या दिख जाता है, उच्च वायुदाब दिखता है कि समुद्र में, समुद्र के अंदर आप क्या देखते हैं कि ये समुद्र के पास है तो यहाँ पर आपको क्या दिखता है, यहाँ पर आपको उच्च वायुदाब दिखता है। और यहाँ से आप क्या देखते हैं कि यहाँ से जो आने वाली हवाएँ होती हैं, अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से, ये जो हवाएँ जब ऊपर आती हैं, हमेशा हवा उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ़ चलती है। याद है पीछे बताया था, है ना? हमेशा हवा उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ़ चलती है। तो आपका उच्च वायु दाब यहाँ था, ये निम्न वायु दाब की तरफ़ क्या करती है, हवा आनी शुरू हो जाती है और ये हवाएँ समुद्र से आ रही होती हैं तो इनके अंदर आपको पानी दिखता है, है ना? और आप देखते हैं कि इनके अंदर आपको पानी दिखता है। तो कुछ इस परिरूप में हम लोग देखते हैं कि हमें गर्मी का मौसम बनते हुए दिखता है। अभी जो सर्दी का मौसम है ये किस प्रकार से बनता है इसको देखते हैं दोस्तों, समझने की कोशिश करते हैं कि जो जमीन है ना दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूँ कि दिसंबर का महीना है भैया, दिसंबर का महीना है और दिसंबर के महीने के अंदर हमें कहाँ ठंड ज्यादा दिखेगी, इस क्षेत्र में ठंड दिखेगी या फिर यहाँ ठंड दिखेगी? बताइए दोस्तों, जो दिसंबर का महीना है, जनवरी का महीना है, कहाँ पर हमें ठंड दिखेगी, ये आपसे मैं पूछ रहा हूँ। अब आप लोग जल्दी से आंसर देंगे तो बहुत आसान सवाल है। हमें पता है कि जो हमारा जम्मू कश्मीर का इलाका हुआ, हमारा हिमाचल प्रदेश का इलाका हुआ, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है उत्तर भारत का, यहाँ हमें ठंड दिखती है। और आपको पता है कि जहाँ जहाँ ठंड होती है वहाँ वहाँ उच्च वायुदाब होता है, है ना? जहाँ जहाँ ठंड वहाँ वहाँ उच्च वायुदाब, जहाँ जहाँ गर्मी वहाँ पर निम्न वायुदाब। याद कर लीजिए, जब जमीन गर्म होती है तो निम्न वायुदाब बनता है और जब जमीन ठंडी होती है तो उच्च वायुदाब बनता है। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि दिसंबर के महीने में पूरा का पूरा ये जो हमारा उत्तर भारत है, यहाँ पर आप लोग क्या देखते हैं कि यहाँ पर उच्च वायुदाब बना होता है। यहाँ पर जो हवा का प्रेशर होता है वो आप क्या देखते हैं, हाई देखते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर उच्च वायुदाब बना होता है और उच्च वायुदाब पूरे के पूरे हमारे उत्तर भारत के अंदर आप देखते हैं कि बहुत ज्यादा बना रहता है। जमीन बहुत ज्यादा ठंडी होती है तो जमीन ठंडी होती है, सर्दी में जब आप जमीन पर चलें तो एकदम आपको ठंडी लगती है ना जमीन, है ना? तो यही बताया जा रहा है कि दिसंबर जनवरी के समय हमारी जो उत्तर भारत की जमीन है, धरती है, वो ठंडी होती है और ठंडी होने की वजह से यहाँ पर उच्च वायुदाब बना होता है, हाई एयर प्रेशर यहाँ पर बना होता है। अब क्या है दोस्तों कि परंतु जो बारिश है ना वो यहाँ पर नहीं होती है, है ना? आप क्या देखते हैं, परंतु बारिश नहीं होती है क्योंकि स्थल में आने वाली पवनों में अधिक नमी नहीं होती है। आप क्या देखते हैं कि यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि यहाँ पर अब हमें हाई प्रेशर दिखता है। ध्यान से देखिएगा, हम क्या देख पा रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर उच्च वायु दाब बन जाता है सर्दी की वजह से, और नीचे हमें क्या दिखता है, दिसंबर के महीने में यहाँ पर हमें निम्न वायु दाब दिखता है, है ना, निम्न दाब दिखता है। क्लियर है? अब आपको यह पता है कि जो हमेशा हवा होती है किस तरफ चलती है, वो उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ चलती है। दिसंबर जनवरी का मौसम है, महीना है, और उसमें यहाँ की जो हमारी जमीन है वो ठंडी हो गई है। जमीन की ठंडी होने की वजह से हमारे उत्तर भारत में उच्च वायु दाब है। अब हवा हमेशा उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ जाती है। तो जब आप देखते हैं कि दिसंबर जनवरी के समय में आपकी जो हवाएँ हैं वो क्या करती हैं दोस्तों, आपको दिखता है कि वो ऊपर से क्या है, आपको दिखता है कि वो हमारे उत्तर भारत से नीचे की तरफ, निम्न वायुदाब की तरफ जाती हैं। आपको दिखता है कि ये नीचे की तरफ जा रही हैं, जी हाँ, लेकिन जब ये जाती है ना तो ये बारिश को नहीं करा पाती हैं। क्यों नहीं करा पाती? क्योंकि भैया यहाँ पर समुद्र वमुद्र नहीं है। जब ये यहाँ से समुद्र की तरफ से जाती हैं तो समुद्र में पानी होता है, तो बादलों में पानी होता है, है ना, तो तब ये बारिश करा देती है। लेकिन आप जब देखते हैं कि जब ये उत्तर भारत से नीचे आ रही होती हैं, ध्यान से सुनिएगा, जब हमारी हवाएँ सर्दी के मौसम में आप देखते हैं कि नीचे आ रही होती हैं, निम्न दाब वाले क्षेत्र में, दक्षिण भारत में आ रही होती हैं, तो यहाँ पर किसी प्रकार की आपको दिखता है कि बारिश आपको नहीं होते हुए दिखती है। तो अभी तक हमने आपके साथ इन्हीं बिंदुओं को बहुत ही सरलतम तौर पर क्या किया है दोस्तों, प्रस्तुत किया है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, डिस्कशन करते हैं कि हमारी आज की इस क्लास में मुख्य तौर पर हमने पढ़ा क्या है। हमने आपके साथ दोस्त सबसे पहले मौसम क्या होता है उसको देखा, भारत की जलवायु की क्या कहानी है उसको आपके सामने प्रस्तुत किया, तापमान और वर्षा में क्या अंतर होता है उसको देखा, उच्च वायुदाब क्या होता है, निम्न वायुदाब क्या होता है और हवा किस तरीके से विचलन करती है वो देखा, और सर्दी और गर्मी के मौसम की क्या कहानी है उसको देखा। तो याद कर लीजिएगा, जब ठंडी होती है तो वहाँ पर उच्च वायुदाब होता है, जब गर्मी हो जाती है तो वहाँ पर निम्न वायुदाब हो जाता है। हवा हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलती है। और जब सर्दी में, जब दिसंबर जनवरी का मौसम होता है तो आप देखते हैं कि जब हमारे उत्तर भारत से हवाएँ निम्न वायुदाब की तरफ जा रही होती हैं तो वो बारिश नहीं कराती, क्योंकि यहाँ पर समुद्र है ही नहीं, है ना। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, आपके सामने अपनी आज की क्लास के क्विज के सवालों को रखते हैं। हो जाइए तैयार, एक एक कर कर बहुत ही बेहतरीन से सवाल आपके सामने आएँगे। सवाल है कि मौसम, सॉरी मानसून शब्द की जो व्युत्पत्ति है वो मौसम से हुई है। मौसम ये जो शब्द है ये कौन सी भाषा का है ये आपसे पूछा जा रहा है, और ये सवाल आप देखते हैं कि बहुत बार आपके पेपर के अंदर पूछा गया है। मानसून शब्द जो है आ, वो मौसम शब्द से लिया गया है। ये जो मौसम शब्द है इसका क्या अर्थ होता है ये आपको बताना है दोस्तों, है ना। बहुत महत्वपूर्ण ये सवाल है आपका, बहुत महत्वपूर्ण ये सवाल है। यूनानी भाषा का है, अरबी भाषा का है, भारतीय है, अमेरिकन है। बढ़ते हैं आगे, एक विशाल क्षेत्र में, एक विशाल क्षेत्र में आपको दिखता है कि लगभग 30 वर्ष से भी अधिक लंबी अवधि हो गई, और इसमें जो मौसम की अलग अलग अवस्थाएँ होती हैं उनके योग को क्या कहा जाता है। एक विशाल क्षेत्र में, एक बड़े क्षेत्र में लंबी अवधि तक चलने वाली जो आपकी मौसम की दशा होती है उसको क्या कहा जाता है? मानसून, जलवायु, मौसम या फिर वायुदाब। बढ़ते हैं आगे, एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडलीय की अवस्था को क्या कहा जाता है? एक विशेष समय में एक क्षेत्र की वायुमंडल की अवस्था को क्या कहा जाता है?
बढ़ते हैं आगे। दिए गए स्थानों में दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। सिलचर, चेरापूंजी, मासिन राम या फिर गुवाहाटी। चलिए दोस्तों तो यहाँ तक हमारे क्विज के सवाल रहे। अब एक एक कर हम लोग क्या करते हैं, आप सभी के साथ मुख्य तौर पर इन क्विज के क्वेश्चंस के आंसर्स को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला सवाल रहा कि ये जो आपका मानसून शब्द है, इसकी व्युत्पत्ति आपसे पूछा जा रहा है कि ये मौसम शब्द से हुई है और ये जो आपका मौसम शब्द है, ये कौन सी भाषा का शब्द है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो हम देखते हैं कि जो आपका मौसम शब्द है, ये मुख्य तौर पर आपकी अरबी भाषा से संबंधित है, अरबी भाषा से लिया गया है। और मानसून का मतलब क्या होता है दोस्तों, आप सभी को पता है कि मानसून का मतलब होता है मुख्य तौर पर आपका जो आपको दिखता है कि जो आपका मानसून का शब्द मतलब होता है कि एक साल के अंदर हवाओं के ज़रिए ऋतुओं में बदलाव होना। और ये जो शब्द है मौसम, ये अरबी भाषा से लिया गया है। एक क्षेत्र में एक लंबी अवधि तक चलने वाली जो आपकी मौसम की अवस्था होती है, उसे क्या कहा जाता है? उसको हम लोग जलवायु के नाम से पुकारते हैं, उसे जलवायु कहा जाता है। और छोटी छोटी अवधियों के समय के लिए जो आती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? मौसम कहते हैं। अगला सवाल, एक विशेष समय में, एक निश्चित समय अवधि में आपकी क्या होती है दोस्तों? आप देखते हैं कि जो आपकी वायुमंडलीय अवस्था होती है, उसे क्या कहा जाता है? एक विशेष समय के अंदर कि कुछ समय के लिए है, बाद में फिर वो चेंज हुई, फिर कुछ समय के लिए फिर बाद में वो चेंज हुई, इसको हम लोग मौसम के तौर पर पुकारते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल था कि विश्व में सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ पर होती है? दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश मेघालय के अंतर्गत होती है, राज्य है हमारा मेघालय, और मेघालय के अंदर एक क्षेत्र है जिसे कहा जाता है मौसिन राम, यहाँ पर होती है लगभग 400 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश एक साल में होती है, बहुत बारिश होती है है ना, मौसिन राम। तो यहाँ तक तो हमने आपके साथ अपनी आज की क्लास के जो क्विज के क्वेश्चंस रहे उनको देखा और आज की क्लास के जो हमारे टॉपिक्स थे उनको पढ़ा। आपकी आज की क्लास के होमवर्क के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर आपके होमवर्क के ऑप्शन में मिलेंगे, तो जरूर कीजिएगा इन सवालों को, और इन सवालों को करने के बाद आप लोग अपने आप को अपने एग्जाम के संदर्भ में मजबूत होते हुए देख सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। बढ़ते हैं आगे, अब डिस्कशन करते हैं कि अगली क्लास में आप और मैं क्या करेंगे। अपनी अगली क्लास के अंदर हम लोग जलवायु, ये जो हमारा टॉपिक है इसी को देखेंगे, ये जो चैप्टर है यही चलेगा। और यहाँ पर भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले वो कौन-कौन से कारक हैं, वो कौन-कौन सी वजह है जिसकी वजह से हमारे भारत की जलवायु प्रभावित होती है, इसको अपने अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो हम आशा और उम्मीद करते हैं कि हमारी ये जो आज की क्लास हुई ये आप सभी के लिए बहुत ही फायदेमंद रही होगी। आप लोगों से मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में और डिस्कशन करेंगे भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कुछ और कारकों के बारे में। तब तक आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखें। ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है और इसके जरिए हम लोग सर्दी, गर्मी, बरसात इसकी पूरी कहानी को समझेंगे। आप लोग अपना ध्यान रखें, हमसे मुलाकात करेंगे, आपसे मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।